यदि आप भारतीय संविधान के अनुच्छेद 44 को पढ़ेंगे तो वहां पर आपको Uniform Civil Code का जिक्र दिखाई दे जाएगा। लेकिन अब उत्तराखंड की सरकार संविधान के इस प्रावधान को अमली जामा पहनाते हुए अपने राज्य में, अपने क्षेत्र में Uniform Civil Code लागू करने के लिए एक बिल को अपनी विधानसभा में पेश करने वाली है। तो आज इस वीडियो में हम इसी विषय पर विस्तार से बात करेंगे। हम यहाँ पर जानेंगे कि आखिर Uniform Civil Code क्या होता है, उत्तराखंड की सरकार जो कोड लेकर आने वाली है उसमें किस तरह के प्रावधान किए गए हैं और वहां पर किस तरह की समस्याएं मौजूद हैं, उस पर भी हम विस्तार से बात करने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS चैनल की इस नए वीडियो में। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं हम वीडियो की रूपरेखा की। तो वीडियो में सबसे पहले हम न्यूज़ यानी कि खबर की बात करेंगे, इसके बाद हम Uniform Civil Code क्या होता है इसको समझने की कोशिश करेंगे। साथ ही उत्तराखंड की सरकार जो Uniform Civil Code लेकर के आई है उसमें किस तरह के प्रावधान मौजूद हैं उन प्रावधानों पर भी बात करेंगे और Uniform Civil Code में किस तरह की समस्याएं मौजूद हैं जो उत्तराखंड की सरकार लेकर के आई है उन पर भी बात करेंगे। और अंत में एक प्रश्न पर भी चर्चा होगी। प्रश्न इसी वीडियो में बताए गए तथ्यों के आधार पर आप उस सवाल के जवाब को आसानी से लिख सकते हैं, आसानी से कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ये जो पूरा विषय है, पूरा टॉपिक आप जीएस पेपर टू से जोड़कर देख सकते हैं। इंडियन पॉलिटी का सेगमेंट है जहां से आप इस पूरे टॉपिक को जोड़ सकते हैं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं हम Uniform Civil Code होता क्या है, एक बार उसको, उसके ओवरव्यू को समझने की कोशिश करते हैं। तो अगर आप भारत में देखेंगे कि जो कानून है, कानून क्यों लाए जाते हैं, कानून क्या होता है, कानून जो है बेसिकली वो आपके नियमों और विधियों का, लॉज का और रूल्स का एक ग्रुप होता है, एक समूह होता है जो कि एक विशिष्ट क्षेत्र में लागू किया जाता है। जैसे कि अगर आप भारतीय संविधान को देखेंगे, आप आईपीसी को देखेंगे, सीआरपीसी को देखेंगे, तो ये क्या है, ये ग्रुप ऑफ लॉज हैं, ग्रुप ऑफ आपके रूल्स हैं जिन्हें एक निश्चित क्षेत्र में यानी कि भारत में लागू किया जाता है। इसके अलावा जब आप कानून की बात करते हैं तो कानून दो कैटेगरीज में आपके सामने निकल करके आते हैं। सबसे पहली कैटेगरी है आपका सिविल कानून और दूसरी कैटेगरी है आपका आपराधिक कानून, यानी कि सिविल लॉज और क्रिमिनल लॉज। सिविल लॉज क्या होते हैं? सिविल लॉज का मतलब है कि वो विवाद, वो कानून जो कि किसी ऐसे विवाद को सुलझाते हैं जो विवाद दो व्यक्तियों के बीच में हो, जैसे कि आपका संपत्ति का विवाद हो गया, आपका तलाक का विवाद हो गया, आपका विवाह का मसला हो गया। तो इस तरह के जो तमाम टॉपिक्स हैं जो कि दो व्यक्तियों से जुड़े होते हैं, उन कानूनों को, उन अपराधों को आप कहते हैं सिविल अपराध, या उनसे जुड़े कानूनों को आप कहते हैं सिविल कानून। इसके बाद बारी आती है आपराधिक कानून की। तो आपराधिक कानून में वो कानून शामिल किए जाते हैं जो कि ऐसे अपराधों को संबंध संबोधित करते हैं जो कि आपका समाज के खिलाफ होते हैं। कौन-कौन से अपराध? तो आपका हत्या का जो अपराध है वो आपका आपराधिक कानून के दायरे में आएगा। इसके अलावा चोरी का मामला हो गया और इस तरह की दूसरे जो मामले हैं वो आपका आपराधिक कैटेगरी में आते हैं। अब भारत में अगर आप देखेंगे तो जो आपराधिक कानून है यानी कि जो क्रिमिनल लॉज हैं वो लगभग सभी व्यक्तियों पर एक समान तरीके से लागू होते हैं, चाहे वो व्यक्ति किसी भी धर्म का हो, चाहे वो हिंदू धर्म का हो, इस्लाम से हो, चाहे वो किसी दूसरे धर्म से हो, चाहे वो ईसाई धर्म से हो या फिर किसी दूसरे धर्म से हो, सभी व्यक्तियों पर जो कानून है, जो आपके आपराधिक कानून है, वो एक समान तरीके से लागू होते हैं। लेकिन जब आप बात करते हैं सिविल कानूनों की, सिविल मामलों की जब आप बात करते हैं तो वहां पर कई टॉपिक्स ऐसे हैं, कई विषय ऐसे हैं जहां पर एक समान कानून मौजूद नहीं है, जहां पर जो आपका कानून है वो आपके धर्म के जरिए तय किया जाता है, आपकी आस्था के आधार पर कानून में बदलाव होता है। यानी कि अगर आप हिंदू धर्म से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए अलग कानून लगेगा, अगर आप मुस्लिम धर्म से, अगर आप इस्लाम से बिलोंग करते हैं तो आप पर अलग कानून लगेगा। जैसे आप अगर आप, आप विवाह के मामले को लेते हैं तो हिंदू धर्म के लिए विवाह का जो कानून है वो है आपका हिंदू मैरिज एक्ट 1955, और इस्लाम को, इस्लाम में इसको लेकर के अलग तरह के कानून मौजूद हैं, इस्लाम में शरीयत कानून मौजूद हैं। तो इस तरह के पर्सनल लॉज आपको दिखाई दे जाएंगे। इसके अलावा जब आप क्रिश्चियनिटी की बात करते हैं तो उनके लिए अलग कानून मौजूद हैं, जब आप पारसियों की बात करते हैं तो उनके लिए अलग कानून मौजूद हैं। यही मामला तलाक को लेकर के भी है, यही कानून आपका बच्चे को गोद लेने को लेकर भी है। यानी कि अलग अलग धर्मों का अलग अलग कानून मौजूद है। लेकिन यह स्थिति कहाँ बदलती है? स्थिति में बदलाव होता है Uniform Civil Code के मामले में, यानी कि समान नागरिक संहिता के मामले में। जब आप समान नागरिक संहिता की बात करते हैं तो ये संहिता एक ऐसी स्थिति को दर्शाती है जिस स्थिति में देश में एक समान जो कानून है उसका निर्माण किया जाता है, और वो कानून चाहे विवाह का मामला हो, चाहे आपका तलाक का मामला हो, बच्चे को गोद लेने का मामला हो या संपत्ति के बंटवारे का मामला हो, इन सभी मामलों में जो कानून है वो एक समान तरीके से लागू होता है और यहाँ पर धर्म को कोई इंपॉर्टेंट भूमिका नहीं दी जाती है। यानी कि धर्म के आधार पर कानून का निर्धारण नहीं होता, कानून का निर्धारण कानून के नीति निर्माताओं द्वारा किया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है जो कि हमें यूसीसी यानी कि Uniform Civil Code, समान नागरिक संहिता के बारे में याद रखना है। यानी कि यहाँ पर सभी व्यक्तियों पर जो कानून है वो एक समान तरीके से लागू होता है और धर्म के आधार पर, लिंग के आधार पर और जेंडर के आधार पर किसी व्यक्ति के साथ जो है भेदभाव नहीं किया जाता। तो ये हमने Uniform Civil Code की बात कर ली है, उसको लेकर के हमने समझ लिया। अब हम बात करते हैं कि उत्तराखंड की सरकार जो Uniform Civil Code लेकर के आई है वहां पर आपको कौन-कौन से प्रोविजन दिखाई देंगे, वहां पर कौन से प्रावधान आपको नजर आ जाएंगे। तो सबसे पहला जो प्रावधान है वो, वो विवाह की कानूनी आयु को लेकर के है। ये Uniform Civil Code जो उत्तराखंड का है उसमें ये प्रावधान किया गया है कि राज्य में पुरुषों की जो विवाह की आयु है वो 21 वर्ष होने वाली है और महिलाओं की जो विवाह की आयु है वो आपका 18 वर्ष होने वाली है। लेकिन अगर आपको याद हो, अगर आप हमारी सीरीज को फॉलो कर रहे हैं जो हमारी द हिंदू की सीरीज है, तो वहां पर हमने बात की थी कि एक समिति बनाई गई है। समिति किस बात को लेकर के है? समिति इस बात को लेकर के है कि जो महिलाओं के विवाह की आयु है वो 18 वर्ष से बढ़ा करके पुरुषों के समान 21 वर्ष की जानी चाहिए। इसको लेकर के अलग अलग कारण दिए जाते हैं, अलग अलग तर्क दिए जाते हैं। तो उन तर्कों को अगर आप जानना चाहते हैं तो उसके लिए आप अलग वीडियो देख सकते हैं। इसी पूरे टॉपिक पर विस्तार से हमने बात की थी। लेकिन फिलहाल ये वाला जो प्रोविजन है 18 वर्ष और 21 वर्ष का, ये आपको उत्तराखंड के जो Uniform Civil Code है वहां पर दिखाई दे जाएगा। लेकिन मसला कहाँ आता है? मसला आता है बेसिकली जब आप मुस्लिम पर्सनल लॉज को पढ़ेंगे तो मुस्लिम पर्सनल लॉज में बेसिकली विवाह की, खासतौर पर महिलाओं के विवाह की जो आयु है वो उसकी शुरुआत होती है यौवनारंभ से, यानी कि आपका जो प्यूबर्टी है वहां से माना जाता है कि एक महिला जो है, एक बच्ची जो है वो विवाह के लिए योग्य हो जाती है। और यौवनारंभ कब होता है, प्यूबर्टी कब आती है, तो एक जनरल सा रूल ये कहता है कि महिलाओं के बीच जो प्यूबर्टी है वो तेरह वर्ष की आयु में आपको दिखाई देती है। यानी कि इस्लाम में महिलाओं के साथ जो है तेरह वर्ष की आयु के बाद विवाह की अनुमति दी गई है। लेकिन अब जो है Uniform Civil Code क्या कहता है, अट्ठारह वर्ष तय कर दी गई है। वहीं दूसरी तरफ अगर आप पॉक्सो कानून को पढ़ेंगे, यानी कि prevention of prevention of children from sexual abuse, from sexual offences, अगर इस कानून को अगर आप पढ़ेंगे तो यहां पर कहा गया है कि जो नाबालिग लोग हैं, यानी कि ऐसे लोग जिनकी आयु अठारह वर्ष से कम है, नाबालिग के साथ यौन संबंध बनाने को एक अपराध घोषित किया गया है। और यहाँ पर बाल विवाह यानी कि 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों के साथ विवाह करने पर भी प्रतिबंध लगाया गया है। तो ये जो मुस्लिम पर्सनल लॉज था ये पहले ही पॉक्सो के साथ कॉन्ट्रडिक्शन में था, और अब जो है उत्तराखंड में जो है आयु जो है महिलाओं की और पुरुषों की उसको तय कर दिया गया है। इसके अलावा द्विविवाह पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया है, यानी कि कोई भी व्यक्ति एक से ज्यादा विवाह नहीं कर सकता है यदि उसका जो पहला पार्टनर है वो जीवित है। तो यदि विवाह के समय जीवित पार्टनर यानी जीवित पति या जीवित पत्नी मौजूद है तो कोई भी व्यक्ति दूसरी शादी नहीं कर सकता है, ऐसा प्रोविजन आपको दिखाई दिया है। इसके अलावा सपिंड विवाह पर भी प्रतिबंध लगाया गया है, यानी कि आप अपने रिलेटिव से शादी नहीं कर सकते हैं। रिलेटिव की अगर आप बात करें तो आप अपने पिता, माता, दादा या, या दादी, इनके जो प्रत्यक्ष रिश्तेदार हैं, जो प्रत्यक्ष रिलेटेड हैं, रिलेटिव्स हैं, उनसे आप विवाह नहीं कर सकते हैं। ये तो उत्तराखंड के कानून की बात हुई। अगर आप भारत के पूरे कानून को देखेंगे तो भारत में भी यही प्रावधान किया गया है कि आप जो है अपने फादर की साइड से पांच जनरेशन तक और अपनी मदर की साइड से तीन जनरेशन तक जो है सपिंड विवाह नहीं कर सकते हैं, यानी रिलेटिव्स में आप विवाह नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा जो एक इंपॉर्टेंट चीज हमें उत्तराखंड के Uniform Civil Code में देखने को मिली है वो ये है कि इस पूरे कोड के माध्यम से राज्य में लिव इन रिलेशनशिप को मान्यता प्रदान की गई है। प्रोविजन ये कहता है कि चाहे आप उत्तराखंड से हैं चाहे आप उत्तराखंड से नहीं हैं, अगर आप उत्तराखंड में मौजूद हैं तो आपके लिए अनिवार्य है कि आप अपने रिलेशनशिप को पंजीकृत कराएं अगर वो एक लिव इन रिलेशनशिप है। होगा क्या इसके तहत? इसके तहत बेसिकली आपका जो नोटिफाइड ऑफिसर है, जो आपका अधिकारी है, आपको उस अधिकारी को एक नोटिफिकेशन देना पड़ेगा, एक आपको बताना पड़ेगा कि हम यहाँ पर लिव इन रिलेशनशिप में मौजूद हैं। उसके बाद अधिकारी आपके घर पर आएंगे और उसकी जांच की जाएगी। जांच में देखा जाएगा कि क्या जो व्यक्ति लिव इन रिलेशनशिप में मौजूद हैं वो आपस में रिलेटिव तो नहीं है या फिर उनकी आयु 18 वर्ष से कम तो नहीं है। अगर ऐसा अगर कोई स्थिति नहीं होती है तो फिर उनके लिव इन रिलेशनशिप को मान्यता प्रदान कर दी जाएगी।
इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज ये भी देखने को मिली है कि लिव इन रिलेशनशिप से यदि किसी बच्चे का जन्म होता है तो सरकार की ओर से उस बच्चे को कानूनी मान्यता मिलेगी और उस बच्चे को कानूनी सुरक्षा भी प्रदान की जाएगी। इसके अलावा अगर लिव इन रिलेशनशिप समाप्त होता है तो इस, इस संबंध में जो संबंधित अधिकारी है उसको सूचना देना भी अनिवार्य हो जाता है। तो ये प्रोविजन हमें Uniform Civil Code में देखने को मिले हैं उत्तराखंड के। इसके अलावा सभी विवाह को 60 दिनों के भीतर कानूनी मान्य, मान्यता प्रदान करने का प्रावधान भी किया गया है। और अगर कोई व्यक्ति अपने विवाह को पंजीकृत नहीं करवाता है तो उस पर दस हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया जा सकता है। इसके अलावा अगर आप पंजीकरण के समय गलत इंफॉर्मेशन देते हैं तो आप पर तकरीबन आपको तीन महीने की जेल हो सकती है और आपको पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना आपके ऊपर लगाया जा सकता है। इसके अलावा अगर आप देखें कि डाइवोर्स को लेकर क्या प्रोविजन है, तो डाइवोर्स को लेकर के कोर्ट कहता है कि किसी भी शादी को, किसी भी विवाह को अदालत के आदेश के बिना भंग नहीं किया जा सकता है। और अगर अदालत के आदेश के बिना कोई विवाह समाप्त होता है तो ये उल्लंघन माना जाएगा और उस व्यक्ति को तीन साल तक की सजा का प्रावधान किया गया है। इसके अलावा तलाक की याचिका जो है वो साठ दिनों के भीतर उस पर आदेश जारी हो जाएगा, यानी कि साठ दिनों के भीतर जो है तलाक की याचिका पर डिसीजन ले लिया जाएगा। और तलाक की याचिका के दौरान भरण पोषण और गुजारे भत्ते की जो मांग है वो महिला की ओर से भी की जा सकती है और वो पुरुष की ओर से भी की जा सकती है। ये भी इंपॉर्टेंट प्रोविजन हमें देखने को मिला है। तो ये तमाम इंपॉर्टेंट प्रोविजन है जो कि हमें उत्तराखंड के Uniform Civil Code में देखने को मिले हैं, जिसे जल्द ही उत्तराखंड की जो विधानसभा है वहां पर पेश किया जाएगा। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि ये जो तमाम प्रोविजन है, जो पूरा विधेयक है, ये उत्तराखंड की जो ट्राइबल कम्युनिटीज हैं, जो आदिवासी समूह हैं, उन पर लागू नहीं होंगे। तो ये भी आपको याद रखना है कि ये तमाम प्रोविजन उत्तराखंड में जो ट्राइबल कम्युनिटीज हैं उनके लिए नहीं बनाए गए हैं, उन पर लागू नहीं होने वाले हैं। तो ये हमने प्रोविजंस पर बात कर ली है। अब यहाँ पर जो समस्याएं हैं, एक बार उन समस्याओं पर भी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहली और सबसे बड़ी और सबसे इंपॉर्टेंट समस्या यहाँ पर यह है कि इस पूरे प्रोविजन में आपको कहीं भी एलजीबीटीक्यू जोड़े, यानी कि जो समलैंगिक कपल्स होते हैं, उनके विवाह को कहीं भी मान्यता प्रदान नहीं की गई है, उनके विवाह को संबोधित नहीं किया गया है। लेकिन आपको याद होगा कि बीते दिनों जब सुप्रीम कोर्ट की ओर से ट्रांसजेंडर या आप कहें कि जो आपके समलैंगिक विवाह हैं उनको मान्यता देने को लेकर सुप्रीम कोर्ट जब एक मामले की सुनवाई कर रहा था और उस पर जब अपना डिसीजन दिया गया था, तो वैसे तो सुप्रीम कोर्ट ने कानूनी तौर पर उसको मान्यता देने से इनकार कर दिया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अपने डिसीजन में ये जरूर कहा था कि जो हमारी विधायिका है, जो कानून के नीति निर्माता हैं, वो इस संबंध में डिसीजन जरूर ले सकते हैं। तो उत्तराखंड की सरकार के पास, उत्तराखंड के नीति निर्माताओं के पास एक मौका था कि वो अपने इस कानून के माध्यम से, अपने विधेयक के माध्यम से अपने राज्य में, अपने क्षेत्र में L G, L G B T Q community या फिर आप जिसे ट्रांसजेंडर कम्युनिटी, कम्युनिटी भी कहते हैं या फिर आप जिसे समलैंगिक जोड़े भी कहते हैं, उनके विवाह का जो मसला है उसे संबोधित कर सकते थे। लेकिन ये मौका यहाँ पर, इस मौके का इस्तेमाल नहीं किया गया है और यहाँ पर इस, ये एक बड़ी समस्या मौजूद है। इसके अलावा पहले क्या होता था, सुप्रीम कोर्ट के कई डिसीजंस भी हैं, कई दूसरे डिसीजंस भी हैं जहां पर इरिवर्सिबल जो मैरिज होती है, यानी कि ऐसा विवाह जिसको अब वापस से ठीक नहीं किया जा सकता, वो एक ग्राउंड होता था डाइवोर्स के लिए, तलाक के लिए एक आधार के तौर पर इस्तेमाल होता था। लेकिन उत्तराखंड के जो Uniform Civil Code है उसमें इसको मान्यता प्रदान नहीं की गई है। अपूर्णीय विवाह विच्छेद यानी कि इरिवर्सिबल मैरिज डाइवोर्स को मान्यता प्रदान नहीं मिली है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट जो है कमी यहाँ पर हमें देखने को मिली है। तो ये पूरा टॉपिक हुआ जिस टॉपिक पर हमने बात की है। उत्तराखंड के सरकार की ओर से जो Uniform Civil Code पेश किया गया है उसके तमाम इंपॉर्टेंट प्रोविजंस को यहाँ पर हमने समझ लिया है। अब एक बार हम इस पूरे टॉपिक के सवाल पर भी बात कर लेते हैं, जो आपका प्रीलिम्स का क्वेश्चन है, एक बार उस पर डिस्कशन हो जाए, एक बार सवाल देख लेते हैं। आज का हमारा सवाल है कि भारतीय संविधान में Uniform Civil Code यानी कि समान नागरिक संहिता का जिक्र कहां पर किया गया है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए अनुच्छेद 14, ऑप्शन बी अनुच्छेद 44, ऑप्शन सी अनुच्छेद 54 या फिर ऑप्शन डी अनुच्छेद 62। तो इसका जो सही जवाब है वो जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे और मुझे उम्मीद है कि वीडियो में हमने जिन भी पॉइंट्स पर बात की है वो आपको समझ में आए होंगे और अगर आपके प्रश्न पत्र में इससे जुड़ा कोई भी सवाल आता है उस सवाल को आप आसानी से हल कर पाएंगे। इसके अलावा कमेंट बॉक्स में आप ये भी बता सकते हैं कि भारत का वो एकमात्र कौन सा राज्य है जहां पर Uniform Civil Code वर्तमान समय में लागू है। तो ये हमारी पूरी वीडियो हुई। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी। मिलते हैं आपसे कल, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।